jharkhand में एक बार फिर कोरोना की लड़ाई में पीछे दिख रहा है। चौथी लहर की संभावना के बावजूद भी jharkhand वासी Booster Dose के लिए जागरूक नहीं दिख रहे हैं। वहीं बात करें तो राजनीतिक प्रतिक्रिया की तो कांग्रेस प्रवक्ता राकेश सिन्हा का कहना है कि केंद्र सरकार नहीं चाहती है कि कोरोना के वैश्विक महामारी को हराए और इसलिए jharkhand को मुफ्त में Booster Dose उपलब्ध नहीं करा रही है। तो सत्ता में आसीन jharkhand मुक्ति मोर्चा के केंद्रीय प्रवक्ता मनोज पांडे ने कहा कि इस पर सरकार भी जागरूक होगी और जनता को भी जागरूक करने का प्रयास किया जाएगा और Booster Dose हर हाल में लोगों को दिया जाएगा। वहीं विपक्ष की पार्टी बीजेपी प्रवक्ता सरोज सिंह ने पलटवार करते हुए कहा कि राज्य सरकार को केंद्र से हर कुछ फ्री में चाहिए। कोरोना की वैश्विक महामारी के टाइम में केंद्र सरकार ने बहुत ही ज्यादा मदद किया था। अब राज्य सरकार को अपनी ओर से Booster Dose के लिए प्रयास करना चाहिए और जनता को जागरूक करवाना चाहिए।
डोज में जिस रफ्तार से लोगों को लेना चाहिए वो रफ्तार नहीं दिख रहा है और इसके लिए आवश्यक है कि लोगों को जागरूक किया जाए। लोग थोड़ा इजी गोइंग हो गए हैं। फिलहाल कोरोना का संकट लोगों को लग रहा है कि अब जा चुका है, लेकिन कोरोना फिर आ सकता है और आ भी रहा है। दूसरे देशों में देखें और राज्यों में देखें तो बिल्कुल इस पर गंभीरतापूर्वक विचार करने की ज़रूरत है और मैं समझता हूं कि सरकार इस पर बहुत ही सकारात्मक रूप से आगे बढ़ रही है, बढ़ेगी। माननीय मुख्यमंत्री के संज्ञान में भी यह बातें आई हैं और आपको धन्यवाद कि आप इस तरह के विषय को लेके आए हैं। निश्चित तौर पर स्वास्थ्य विभाग पूरी तन्मयता और पूरी तत्परता के साथ Booster Dose कैसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को लग पाए ये सुनिश्चित करेगा।
तो ऐसे ही आरोप लगाते रहती है। जब कोरोना का संकट आया पूरे दुनिया में, देश में, तो आपने देखा होगा राज्य सरकार कुछ नहीं किया कोरोना के इस लड़ाई में। बताइए, अब उस Booster Dose को भी राज्य सरकार कह रही है कि केंद्र ही दे, यानी केंद्र, राज्य ऐसा समझ रहा है जैसे उनकी कोई जिम्मेवारी ही नहीं है, उनकी कोई जिम्मेवारी नहीं, जो कुछ है वो केंद्र के पाले में डाल रहे हैं। अगर।